हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। हाय, मैं रोहिणी। चलिए आज बनाते
चीज़ बॉल। ये देखिए चीज़ बॉल बनाते हुए देख सकते हैं, मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। इसका स्टफिंग हमसे हम लोग चीज़ डालेंगे और बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इवनिंग ब्रेकफास्ट में बना के इसे इंजॉय कर सकते हैं चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ। देखिए जिसके लिए मैंने लिया है तीन बॉयल आलू। क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तीन आलू को मैंने बॉयल आलू को मैश कर लिया है। हरी मिर्च ले रही हूँ, बारीक चॉप किया प्याज, थोड़ा पुदीना के पत्ते, थोड़ा धनिया के पत्ते, कॉर्न ले रही हूँ मैं। और जो ब्रेड है, फ्रेश वाला ब्रेड है, उसे मैं तोड़ के थोड़ा सा उसे मिक्स कर रही हूँ। अब वेजिटेबल आपको जो पसंद हो आप ले सकते हैं। मैं थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर ली हूँ, नमक, हल्दी और थोड़ा सा मेरा होममेड मसाला है वो ले रही हूँ। इसे अच्छा सा पहले मिक्स कर देंगे। बिल्कुल पानी नहीं डालना है क्योंकि आलू बॉयल है, उसका गीलापन है, उससे ये पूरा सोख लेगा। इतनी अच्छी, इसको अच्छी तरीके से आप हाथ से अच्छा सा मैश कर लीजिएगा। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। इवनिंग स्नैक्स के लिए आपके लिए बहुत अच्छा है। आप अब देखिए मैं इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ। कॉर्नफ्लोर का मैं दो टीस्पून मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड किया है और इसमें मैं ले रही हूँ जो हम लोग रस्क खाते हैं टोस्ट, उसका चूरा है ये। जो उसका जो पाउडर बच जाता है वो वाला है जिसे मैं स्टोर करके रख लेती हूँ। अब इसे अच्छा सा हम लोग मिक्स कर लेंगे और एक बॉल बना रही हूँ और मैं चीज़ को कट कर ली हूँ। चीज़ को अंदर में ऐसे फिल कर लेंगे। करके मैं इसे आप राउंड शेप दे सकते हैं, आपको जैसा शेप पसंद हो वैसा आप दे सकते हैं। आप सेलो फ्राई, डीप फ्राई, आपको जो पसंद हो उस हिसाब से आप इसे कर सकते हैं। बिल्कुल खुलेगा नहीं, ना तेल सोखेगा, कुछ भी नहीं। अब देखिए मैं रस्क का चूरा में फिर से इसे अच्छा सा कोट कर दे रही हूँ। अगर आपके पास इस रस्क का चूरा नहीं है तो जो आप ब्रेड क्रम्स होते हैं उसे भी यूज़ कर सकते हैं। सभी चीज़ बॉल को मैं ऐसे ही बना लूँगी। सबको मैं ऐसे ही रस्क के चूरे, जो चूरा है उसमें कोट करके इसे साइड में रख दे रही हूँ। थोड़ी देर के लिए इसे पाँच मिनट के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे ताकि अच्छा सा सोख ले। उसके बाद इसे हम लोग फ्राई करेंगे। आप तुरंत भी फ्राई कर सकते हैं, अगर आपको अगर जल्दी है तो आप एक साइड बना रहे, एक साइड फ्राई कर रहे हैं, कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो पाँच सात मिनट आप इसे फ्रिज में रख दीजिए और अच्छी तरीके से ये सेट हो जाएगा। देखिए सबको मैं ऐसे ही शेप देते हुए इवनिंग स्नैक्स के लिए मैं बना रही हूँ। आपको जैसा बच्चे लोगों का आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं, लंच बॉक्स में दे सकते हैं, इवनिंग स्नैक्स, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट किसी में भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी लगेगी। चटनी, मेयोनीज, सॉस किसी के साथ भी, सबके साथ ही बहुत ही अच्छी जाती है। सबको देखिए मैं बना ली हूँ। थोड़ी देर के लिए इसे दो मिनट के लिए मैं इसे सेट होने के लिए रख दूँगी। उसके बाद मैं ये देखिए ऑयल ली हूँ। जैसे ही तेल गर्म हुआ उसमें मैं डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी फटेगा नहीं, कहीं से कुछ नहीं है, तेल भी नहीं है, सूखता है ज़्यादा। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो।
बस इसे हाई फ्लेम में से फ्राई करना है। फ्लेम को लो नहीं करना, अगर फ्लेम को लो करेंगे तो तेल सोख लेगा। ये आप टिप याद रखिएगा, कभी भी जो भी डीप फ्राई चीज़ करते हैं उसे फ्लेम को हाई करके ही करना। तेल अच्छा गर्म होना चाहिए, अगर तेल थोड़ा भी ठंडा हुआ तो ये तेल सूखने लगता है। कभी भी देखिए किसी भी चीज़ में ज़्यादा तेल तेल है, टेम्परेचर के कारण ही वो तेल सूख लेता है। कभी भी फ्राई चीज़ को आप हाई फ्लेम में ही इसे अलट पलट करके फ्राई किया जाता है। देखिए सबको मैं अच्छा सा फ्राई कर लूँगी, गोल्डन ब्राउन होने देखिए मैं जो दूसरा बैच था उसे मैं साइड में डाल दे रही हूँ, इसे भी, ये भी फ्राई हो गया, इसे मैं निकाल दूँगी। थोड़ा सा स्पेस था तो जो बचा हुआ था उसे मैं डाल दी हूँ। इसे भी गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसे भी निकाल देंगे। देखिए टेम्परेचर को मैंने कम नहीं किया है, हाई टेम्परेचर ही रखी हूँ मैं। सब देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है, इसे मैं सर्व कर दूँगी। मैं निकाल दे रही हूँ सबको। देखिए सबको मैं निकाल दी हूँ, सर्व कर ली। अब देख सकते हैं कहीं से भी तेल तेल नहीं लग रहा है। मैं इसे चटनी के साथ सर्व करूँगी। अब तोड़ के भी मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए ये चीज़ बॉल बहुत ही टेस्टी बनती है। आप लोग मेज़रमेंट से इसी हिसाब से बना के इंजॉय कर सकते हैं। चलिए आगे मैं और कोई सिंपल सी अच्छी रेसिपी के साथ फिर आप लोगों से मिलूँगी। Thank you for watching.